बिहार में मध्यावधि चुनाव होगा, सरकार गिर जाएगी। यहां पे उनकी स्थिति अभी यह हो गई है कि एक पैर कब्र में है और दूसरा पैर केले के छिलके पे है, किसी भी वक्त फिसल जाएगी।
जी।
और आज प्रधानमंत्री जी को, आज भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद की आवश्यकता है। चुनाव के जो परिणाम आया था 2020 में, उसके दूसरे दिन ही हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी ने स्पष्ट किया था कि यह सरकार नहीं चलेगी।
नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। बिहार की राजनीतिक सरगर्मियां धीरे धीरे बढ़ते जा रही है। जो कार्य जेडीयू शुरू करती है वो भाजपा शुरू कर देती है। हम बात बिहार में नीतीश कुमार की उन योजनाओं की कर रहे हैं जो नीतीश कुमार इन दिनों फिर से कर रहे हैं। फिर से वो पंद्रह साल पुराने वाले कार्य को शुरू कर रहे हैं, जनता का आशीर्वाद ले रहे हैं। अब बीजेपी भी जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है। चिराग पासवान लगातार आशीर्वाद यात्रा पर थे, अभी उनका आशीर्वाद यात्रा खत्म भी नहीं हुआ है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए लोजपा के प्रवक्ता कल्लू जी हैं। कल्लू जी, आपने आशीर्वाद यात्रा निकाली, अब बीजेपी भी आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है।
लोजपा अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी के साथ और लोजपा परिवार के साथ जिस तरीके से विश्वासघात किया गया
जी।
अपने चाचा के द्वारा, और उसमें कई लोग ने षड्यंत्र रचने का भी कार्य किया,
जी जी।
तो कहीं ना कहीं आज मेरा साथ हमारा परिवार ही छोड़ दिया, तो हम बिहार की आवाम, बिहार की जनता के भरोसे हैं। तो हम आशीर्वाद यात्रा के तौर पर जनता के बीच जाकर तमाम माताएं, बहनें, बुजुर्ग, दोस्त, चाचा से आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं।
जी।
और जिस तरीके से जन सैलाब उमड़ रहा है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा मिसाल है।
जी।
मैं भारतीय जनता पार्टी से पूछना चाहता हूं और बिहार की जनता और देश की जनता पूछती है कि भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद का क्या आवश्यकता पड़ गया। भारतीय जनता पार्टी को किलो से नहीं, क्विंटल से लोगों ने उन्हें आशीर्वाद दिया। 2014 के लोकसभा चुनाव में, 2019 के लोकसभा चुनाव में और 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के ऊपर बिहार की जनता ने अपना जो माइंडेट दिया, अपना जो आशीर्वाद दिया, अब उन्हें और कितना आशीर्वाद का जरूरत है? प्रधानमंत्री जी कहते हैं युवाओं की बात, और जैसा कि आज युवा दिवस भी है,
जी।
तो प्रधानमंत्री जी ने 2014 और 2019 के लोकसभा में जिस तरीके से उन्होंने यह कहा कि नौकरी देंगे युवाओं को, उन्होंने तो दिया नहीं।
जी।
और कहीं ना कहीं 2020 में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा यह कहा गया था कि 20 लाख 19 लाख के समथिंग रोजगार देंगे युवाओं को। शायद एक वर्ष हो भी गया, उस हिसाब से साढ़े तीन लाख, पौने चार लाख, चार लाख नौकरी का आता है बात।
जी। जी।
अभी तक तो एक भी उन्होंने देने का कार्य नहीं किया। तो किस आशीर्वाद यात्रा के तौर पर वो जनता के बीच जाना चाहते हैं? जनता पूछती है और हम भी पूछते हैं। और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद की जरूरत है, उसका एक मुख्य कारण हमारे अभिभावक, इस देश के दूसरे अंबेडकर स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की कमी। भारतीय जनता पार्टी अगर दो बार सत्ता में आई है तो वो स्वर्गीय रामविलास पासवान की वजह से आई है।
जी।
और आज प्रधानमंत्री जी को, आज भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद की आवश्यकता है।
जी, एक और सवाल उठ रहा है कि आशीर्वाद यात्रा में चिराग पासवान के आशीर्वाद यात्रा में लगातार भीड़ उमड़ रही है। हमने भी देखा है कई जगहों पर, हाजीपुर हो, पटना हो, अन्य जगहों पर भारतीय जनता पार्टी जो आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है, तो आपको क्या लगता है किस तरीके के लोग वहां आएंगे, किस तरीके का भीड़ वहां पहुंचेगा?
देखिए, हम लोगों ने आपके चैनल पे पहले भी बता चुका है और पुनः उस चीज को दोहरा रहा हूं कि देश के सत्ता में बैठे लोग और बिहार के सत्ता में जो लोग बैठे हैं वो अपनी टकटकी आंख से देख रहे हैं कि चिराग पासवान जी के सभा में कितनी जन सैलाब उमड़ रही है, कितने लोगों का आशीर्वाद मिल रहा है।
जी।
तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरीके से डर पैदा हो गई है कि चिराग पासवान जी को नहीं रहने से, रामविलास पासवान जी को नहीं रहने से 2024 लोकसभा का जो चुनाव है उस चुनाव से मैदान से हम बाहर हो जाएंगे और जनता नकार देगी। क्योंकि बहुत बड़ा फैक्टर बिहार रहता है।
जी।
जैसा कि बिहार में 40-40 लोकसभा सीटें हैं और 40 में 39 एनडीए गठबंधन को मिला था।
जी। मिला है,
और उसके जैसा कि दलितों, शोषितों, पिछड़ों के नेता कौन? स्वर्गीय रामविलास पासवान जी। तो कहीं ना कहीं जो आशीर्वाद चिराग पासवान जी को प्राप्त हो रहा है, उस आशीर्वाद से सत्ता के में जो लोग बैठे हुए हैं उन्हें डर पैदा हो गई है कि 2024 में हमको सत्ता नसीब नहीं होगा।
जी।
उनकी स्थिति अभी यह हो गई है कि एक पैर कब्र में है और दूसरा पैर केले के छिलके पे है, किसी भी वक्त फिसल जाएगी।
जी। जी, अगर बात बिहार की राजनीति की करें तो जेडीयू अभी सत्ताधारी पार्टी है। मान के चले कि जेडीयू के नेता नीतीश कुमार अभी मुख्यमंत्री है। लगातार जेडीयू में टांग खिंचाई का कार्यक्रम शुरू है, आप देख रहे हैं। अब सोशल मीडिया पर भी टांग खिंचाई का कार्यक्रम शुरू हो गया। IT cell के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने सोशल मीडिया पर लिख दिया कि जो लोग भी फोन कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं कि पेज का एडमिन बनाया जाए, व्हाट्सएप ग्रुप का एडमिन बनाया जाए, ये क्या चल रहा है जेडीयू में, क्या आपको क्या लग रहा है?
बिहार के मुखिया माननीय नीतीश कुमार जी को घर फोड़वा से हम उनको रूप देखते हैं।
जी।
नीतीश कुमार जी शुरू से ही उसको कह सकते हैं आप अठन्नी चवन्नी जोड़ तोड़ पे भरोसा करते हैं। वो
जी।
इसको तोड़ के इसमें मिलाना, उसको तोड़ के उसमें मिलाना, तो कहीं ना कहीं जो व्यक्ति दूसरे के शीशे के घर तोड़ा करते हैं वो यह नहीं बोलें भूलें कि हमारा भी घर जो है शीशा का ही है। तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार जी का जो पार्टी है जनता दल यू जेडीयू, इसकी भविष्यवाणी और इस एनडीए सरकार की भविष्यवाणी जो चार कंधों पे चल रही है। चुनाव के जो परिणाम आया था 2020 में, उसके दूसरे दिन ही हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी ने स्पष्ट किया था कि यह सरकार नहीं चलेगी और बिहार में मध्यावधि चुनाव होगा।
मध्यवर्ती चुनाव की आप बात करते हैं, लगातार चिराग पासवान भी कहते हैं, तेजस्वी यादव भी कहते हैं, और भी लोग कहते हैं कि मध्यवर्ती चुनाव हो जाएगा, लेकिन इसके आसार तो अभी तक दिखाई नहीं दे रहे हैं ना।
नहीं दिखाई दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी के अंदरूनी कलह, कभी मांझी जी नाराज होते हैं, कभी मुकेश साहनी जी नाराज होते हैं, और तो और मुकेश साहनी जी के साथ जो घटना यूपी में किया गया, अब कैसे वो वहाँ पे एडजस्ट अपने आप को महसूस कर रहे हैं। गुड़ खाया गुड़ और रसगुल्ला सब गुलगुल्ला से परहेज जो कहावत है, इतना ज़्यादा उनके साथ बेइज्जती किया गया है, उसके बाद भी अपने कुर्सी के लिए वो लगे हुए हैं। अरे हम लोगों के लिए तो एनडीए ने बिहार में, बिहार विधानसभा चुनाव में रेड कारपेट बिछाने का उन्होंने कार्य किया था। उनके मुताबिक 15 सीट या 20 सीट, तो कहीं ना कहीं हम लोग 10 जीत के ही आते हैं, 2 4 5 मंत्री भी होते हैं। लेकिन शेर का बच्चा शेर ही होता है, किसी में दम नहीं है चिराग पासवान जी की तुलना करने का। और हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी ने जो फैसला लिया चुनाव लड़ने का अकेले, वो ऐतिहासिक फैसला। उस वक्त हमारे घर में एक बहुत बड़ी घटना भी घट गई थी। जैसा कि आपको मालूम है कि स्वर्गीय रामविलास पासवान साहब की देहांत, अकेले चुनाव लड़ना, अकेले नेता, अकेला झंडा, अकेला बैनर, उसके बाद भी बिहार की जनता ने जिस तरीके से 25 लाख मत दिया है, ये अपने आप में बहुत बड़ा मिसाल है। और सत्ता में जो लोग आज बैठे हुए हैं, बस हमसे थोड़ा बहुत ही ज़्यादा पाकर आज बैठे हुए हैं, आप आंकड़ा उसको मिला सकते हैं।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, जेडीयू के बारे में आपका क्या कहना है? लगातार लगातार आपकी पार्टी में टूट हुई तो ऐसी बातें चल रही थी कि जेडीयू और नीतीश कुमार के इशारे पर यह काम हुआ है। चिराग पासवान ने इस बात को भी स्वीकारा है। अब जब जेडीयू में आपके पार्टी जैसा माहौल अब बन रहा है, लगातार गुटबाजी हो रही है, तो क्या कहना है आपको कि कब तक ये चलेगा, जेडीयू कब तक चलने वाली है?
हम तो बता रहे हैं कि ये साल भी अगर जेडीयू चला लेगी, और मैं स्पष्ट कर दूं कि यूपी चुनाव से पहले बिहार में मध्यावधि चुनाव होगा, सरकार गिर जाएगी यहां पे। और जनता दल यू का जो स्थिति है इस बार, वो तो परिस्थितियों के मुख्यमंत्री भी हैं, तो उनकी स्थिति कैसे ठीक हो सकती है? जो व्यक्ति परिस्थितियों के मुख्यमंत्री हों, उनकी स्थिति कैसे ठीक हो सकती है? अब सोचना भारतीय जनता पार्टी को है, सोचना नीतीश कुमार जी को है। बिहार की जनता देख रही है। और मध्यावधि चुनाव में 2024 में इन तमाम लोगों को, इन तमाम दलों को बिहार की जनता मुंहतोड़ जवाब देगी।
खबर ये भी है कि 15 तारीख के बाद चिराग पासवान उत्तर प्रदेश जा रहे हैं, कितनी सच्चाई है?
अब बिल्कुल सच्चाई है उसमें, उसमें कोई डिनाई नहीं है।
रणनीति क्या होगी?
हमारा जो संगठन है उत्तर प्रदेश में बहुत मजबूत है। वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष बहुत ही अपनी कमेटी को, उनकी पार्टी को जनाधार उन्होंने बढ़ाया है। और मुझे उम्मीद है कि यूपी में हम लोग अच्छा सीट पे चुनाव लड़ेंगे और हमारे जीत हासिल होगी और वहाँ के सरकार में हम हिस्सेदार ही होंगे निश्चित।
जी, तो हमारे साथ थे कृष्ण कुमार कल्लू जी, लोजपा के प्रवक्ता, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि बिहार में जेडीयू में जो चल रहा है, हो सकता है आने वाले उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले बिहार में ही मध्यवर्ती चुनाव हो जाए। और जैसा कि बिहार के सभी दल चाहते हैं उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ना, तो लोजपा भी इसमें अहम भागीदार होगी और लोजपा भी अपना दमखम उत्तर प्रदेश चुनाव में दिखाएगी। आप बन रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे इस वीडियो को देख लिया है तो ज़रूरत है इसे शेयर करने की। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।